जोति शास्त्र की ग्रहन को लेकर जो भी माननेता हूँ लेकिन कम से कम बैग्यानिक सूरी ग्रहन को लेकर खासे उत्साहित हैं उनके लिए ये अंतरिक्ष के कुछ और राज जानने का मौका भर है वैसे माने ये भी जा रहा है कि इस सूरी ग्रहन के बाद कोरुना के प्रकोप में कुछ कमी आ सकती है सूरी ग्रहन आखिर है क्या? दरसल जब सूरी और प्रित्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है और चंद्रमा की छाया प्रित्वी पर पढ़ने लगती है जहां ये छाया पढ़ती है वहाँ या तो सूरी दिखाई नहीं देता या फिर सूरी का बड़ा हिस्सा काला दिखाई देने लगता है इसी खगोली घटना को सूरी ग्रहन कहते हैं 21 जून को साल 2020 का पहला सूरी ग्रहन है इस सूरी ग्रहन को लेकर भारतिय वैज्यानिकों में खासी उत्सुपता है सबसे दिल्चस्प बात ये है कि जब ये ग्रहन अपने पीक पर हुगा तो ये भारत के उत्तर हिस्से में द्रिश्यमान होगा यो तो ये पूरा सूरी ग्रहन 6 घंटे लंबा है लेकिन वो स्थिती जब चंदर्मा सूरी के मध्य भाग को पूरी तरह से ढख लेगा और सूरी का एक घेरा चमकती अंगूठी की तरह नजर आएगा ये नजारा कुछ सेकेंड के लिए दोपहर बारा बच कर दस मिनट पर भारत में दिखेगा ये जो सूर्गहंड लग रहा है वो बहुत ही खास इस माइने में है कि इसका ओधी और इसकी टाइम डुरेशन बहुत ही लंबा है करीब करीब 6 घंटे ये तक कि ये प्रभावी रहेगा इसके वज़स से पूरे विश्व में इसका बहुत चर्चा है और इसके काफी अध्यान हो रही है ये जो है 9 बच के 15 मिनट पे सुबह शुरू होगा और 12 बच के 10 मिनट पे इसका जो है जो रिंग ओफ हैर इसकी बात कर रहे है जब कि दम सामने जो है शेड़ो इसकी पड़ती है और ये करीब करीब 3 बच के 4 मिनट पे खतम होगा तो टोटल डिवरेशन आप देखेंगे तो 6 घंटे के आसपास लग रहा है बलेग्रा सूर्य ग्रहन तभी होता है जब चाग पृत्वी के चारो और उपोवःताकार कक्ष में जब घूंती है जब पृत्वी से थोड़ा दूर साभाविक से दूर चली जाती है तब उसका आयतन पृत्वी से सूर्य से थोड़ा सा छोटा होता है इसलिए पूर्ण ग्रास नहीं होके बले ग्रास होता है जब एक अगनी आगुन जैसा रिंग दिखाई देगा जाहिर इस खुबसूरत नजारे को देखने के लिए लोग टक टकी लगाए आसमान की और ताकते रहेंगे आला कि ये ग्रहन हिंदुस्तान के बड़े इलाके में नज़र आएगा लेकिन अगर आप इसे देखने के लिए माकूल जगा की तलाश में हैं तो राजस्थान, हरियाना और उत्राखंड में ये ग्रहन साफ तोर पर दिखाई देगा इसके अलावा दिल्ली, एहमदाबाद, पूने, नागपुर, नासिक, चंडिगड, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, बैंगलूरू, लखनौ, चेन्ने, शिमला में आन्शिक रूप से ग्रहन देखने को मिलेगा विश्व के बात करें तो एक रहन अफरिका, एशिया और यॉरप के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा लेकिन दिल्चस्प बात यह है कि सूरी ग्रहन का पीक भारत के उत्तरी हिस्से में दिखाई देगा आज तक देरो आज बात आज एक रहन लेकिन देखने का विए